आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। किसी भी एक स्टॉक में ज्यादा निवेश मत कीजिए, दो बीस परसेंट से ज्यादा ट्रेडिंग मत कीजिए और स्टॉक का होराइजन तीन साल का रखिए अपने पास। आज हम बात करेंगे AMI Organics Limited का आईपीओ आ रहा है, क्या आपको अप्लाई करना चाहिए कि इसको स्किप करना चाहिए, लिस्टिंग गेन होगा कि कुछ धोखा मिल सकता है यहां पर। ये एक Specialty chemical सेक्टर का बहुत अच्छा कंपनी है, जेएमपी जो यहां पर है काफी अच्छा शुरुआत दिखा रहा है अभी, और उम्मीद की जा रही है कि अगले हफ्ते से जब सब्सक्रिप्शन शुरू होगा तो ये और भी तेजी से बढ़ेगा। Please consult your financial advisor. सबसे पहले what is so special about this particular IPO for the company? इनकी दो स्पेशलिटी हैं, एडवांस फार्मास्यूटिकल इंटरमीडिएट बनाते हैं और एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स एपीआई बनाते हैं, जिसकी बहुत तगड़े लेवल पर डिमांड है, इंडिया में ही नहीं यूएस में, यूरोप में और अदर सेगमेंट में। जो दो इनके मेन सेक्टर बिजनेस ड्राइव करते हैं वो एग्रोकेमिकल एंड फाइन केमिकल, दोनों को ध्यान रखिएगा, आगे का डिटेल पोर्शन बताएंगे इसमें क्यों ये स्टॉक इतना इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अब जो इसके बुक बिल्डिंग रन मैनेजर्स हैं इंक्लूडिंग एक्सिस कैपिटल, ये सारे लोग हैं, जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। अब अगर हम बात करें आगे कि इनके पास में 25 से ज्यादा कंट्री में ओवरसीज बिजनेस है, प्राइमरीली यूएस, यूरोप और चाइना, तीन इनके मेन क्लाइंट्स हैं जहां से सबसे ज्यादा रेवेन्यू इनका आता है। AMI Organics IPO की अगर हम बात करें तो इनके तीन फैसिलिटी हैं, गुजरात बेस्ड, सचिन, अंकलेश्वर एंड जहागादिया। तीनों पे काफी अच्छे लेवल पर इनके रिसर्च एंड डेवलपमेंट सेंटर होते हैं and one of the leading manufacturing facility है जिसके पास में 450 से ज्यादा फार्मा इंटरमीडिएट अवेलेबल है। तो ये बहुत अच्छे लेवल पर उन्होंने काम किया है। दस रुपए का फेस वैल्यू का शेयर है, 603 से 610 के बीच में ये लिस्टिंग होने की बात है इसकी। और साथ ही साथ में अगर हम बात करें तो यहां पर ऑर्गेनिक सेक्टर में ये एक लीडर है, आर एंड डी में इनकी स्पेशलिटी है और मार्केटिंग बहुत बढ़िया है, इसी वजह से इनका 25 से ज्यादा कंट्री में काफी प्रेजेंस है। तो ग्लोबल प्रेजेंस होने की वजह से ये एक फिनोमिनल ग्रोथ दिखा सकता है आगे आने वाले समय में, बशर्ते आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए अपने पोर्टफोलियो डालें। अगर डेप्ट की बात करें तो यहां पर टोटल डेप्ट 1300 करोड़ के आसपास है, जो कि जनरली इनका टर्नओवर जो होता है वो दो क्वार्टर में इससे ज्यादा है। तो ये हिसाब से बहुत अच्छा डेप्ट को मैनेज किया हुआ है, डेप्ट टू इक्विटी रेशियो भी रीजनेबल है। अब इनके जो डेप्ट है, इंटरेस्टिंग बात यह है कि इन्होंने जो बैंक से लोन लिया हुआ है वो सारा का सारा लोन 6% से 7% के बीच में है, जो कि एक बहुत ही अच्छा डील की हुई है इन्होंने बैंक्स के साथ में यहां पर आज की तारीख में। तो उस हिसाब से इनका टर्म फैसिलिटी बहुत अच्छा है। इस आईपीओ के बाद में जो प्रमोटर होल्डिंग है 47% से 41% रह जाएगी और यहां पर एक ही फाइनेंशियल ट्रबल है जो इनके अगेंस्ट लीगल केस पेंडिंग है, वो है टैक्स रिलेटेड 16 मिलियन रुपीस के आसपास का एक टैक्स प्रोसीडिंग का बाकी है। नंबर ऑफ 8 केसेस हैं उनके चलते हुए इस तरह से। तो AMI organic limited R and D centre की अगर हम बात करें तो काफी बड़े लेवल पर इन्होंने अपना रिसर्च का काम किया हुआ है, नए नए एपीआईज बनाते हैं जिनकी आगे फर्दर डिमांड बढ़ेगी। यहां पर ये आपको डिटेल फर्दर फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन बताएंगे इस सेक्शन में और बताएंगे ये गलती कभी मत करना कि इसमें एक ही अकाउंट में लगाएं, आपके पास जितना भी पैसा लगाना है उसको स्प्लिट कीजिए, अपने फादर, अपने मदर, अपने वाइफ, जो भी आपके रिलेटिव हैं उनके साथ में अप्लाई कीजिए तो आपकी प्रोबेबिलिटी इसमें बढ़ेगी। आइए चलकर फाइनेंशियल्स की बात करते हैं। यहाँ पर how much it can go, हमारे हिसाब से इट इज इफेक्टिवली, क्योंकि हमारी पॉपुलेशन फर्दर ग्रो करेगी और डिमांड ज़्यादा जरूरत होगी इस सारे प्रोडक्ट्स की जो मेडिकल केयर बनाते हैं, तो ये ग्रोथ बहुत अच्छी है इनकी। यहाँ पर सीएजीआर की अगर बात करें तो रिवेन्यू एवरेज जो है 25% से ज़्यादा है। आइए जरा समझते हैं यहाँ पर 2019 में 2300 करोड़ का रेवेन्यू था, 2020 में दो 2400 करोड़ का, बट यहां पर ऑल ऑफ सडन इन्होंने रेवेन्यू में 3400 करोड़ का मुनाफा दिखाया है, जो कि दो ऑलमोस्ट 50% ग्रोथ के आसपास दिखा रहा है। यहां पर अगर प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो देखिए प्रॉफिट आफ्टर टैक्स ने एकदम झंडे गाड़ दिए हैं, 539 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है इनको इस फाइनेंशियल ईयर में। ह्यूज जंप इन 2021 और उम्मीद की जा रही है कि आगे ये फर्दर मोमेंटम कंटिन्यू रहेगा। अगर पीयर्स की बात की जाए, Aarti industries, Hikal, Valentic organic, Vinata organic, Neuland laboratories and Atul limited, ये इसके मेन पीयर्स हैं। और यहां पर अगर प्राइस टू अर्निंग रेशियो की बात की जाए तो कंपनी लिस्टिंग जब होगी इसका पीई 12 के आसपास है करंटली मार्केट प्राइस के रेफरेंस में, इंडस्ट्री का पीई 44 है। तो यहां पर उम्मीद लगाई जा रही है कि यहां पर लिस्टिंग गेन के हिसाब से ही ये काफी अच्छा पीई कैचअप करने की इसकी अपॉर्चुनिटी है, तो प्राइस यहां पर बढ़ने की उम्मीद रहेगी। तो ये मेन फैक्टर ध्यान रखिए, पीई के रेफरेंस में अदर कंपनीज के साथ में ये काफी मोमेंटम है इसके पास में आगे बढ़ने के लिए। अब अगर हम बात करें बिजनेस एक्सपेंशन प्लान, तो काफी बड़े लेवल पर ये चाह रहे हैं कि नए आर एन डी का रिसर्च शुरू करें, जिसके लिए कुछ पैसा इसका यहां पर लगाया जाएगा। आगे आने वाले समय में बड़ी डील चलेगी लार्ज कंपनीज के साथ में, जब ये नई फार्मास्यूटिकल एपीआईज बनाएंगे और European countries plus US countries के साथ डिस्कशन चल रहा है, जो इस स्टॉक की रेवेन्यू को और भी तेजी से बढ़ाएगा। अगर हम ग्लोबल ट्रेंड की कुछ बात करें तो देखिए 2019 की अगर बात की जाए तो यहां पर करीब करीब 4700 बिलियन यूएस डॉलर की ओवरऑल इंडस्ट्री है। ये बढ़कर 2025 में 6 सालों में ये ऑलमोस्ट 50% ग्रोथ दिखाई देगी। और इसमें इंटरेस्टिंग फैक्टर ये है कि इंडिया का जो कंट्रीब्यूशन है वो ऑलमोस्ट डबल हो जाएगा, 1600, 166 बिलियन की बजाय ये 331 बिलियन हो जाएगा, जो कि डबल है इंडिया का कंट्रीब्यूशन यहां पर। तो उस हिसाब से बहुत अच्छा है। अगर आप ग्लोबल chemical मार्केट की बात करें तो ये भी यहां पर कमोडिटी chemical सबसे ज्यादा रेवेन्यू जनरेट करेगा, जो कि 4777 बिलियन के आसपास इनकी वैल्यूज है। और यहाँ पर Specialty chemical भी काफी तेजी से बढ़ रहा है, जो कि वैल्यू 2025 में 1000 बिलियन के आसपास मानी जाएगी। साथ ही साथ में अगर हम बात करें जो Specialty chemical है, ज्योग्राफी वाइज इसकी स्प्लिट देखी जाए तो सबसे ज्यादा एशिया पैसिफिक में डिमांड होती है, including China, followed by Europe और फिर नॉर्थ अमेरिका। तो ये तीनों कंट्री इनके मेजर एक्सपोर्टर्स हैं और यही यहां पर दिखला रहा है कि आगे फिनोमिनल ग्रोथ रहेगी इसकी आगे आने वाले 5 सालों में, जो कि इसको लेके आएगा। आपको सिंपल रिकमेंडेशन है, अगर आप इस आईपीओ में अप्लाई करेंगे तो लॉन्ग टर्म का व्यू देखिए, 5 साल का रिकमेंडेशन है हमारी तरफ से। अब देखिए एग्रो केमिकल, जो हम यहाँ पर केमिकल केमिकल इंडस्ट्री की बात करें, सबसे ज्यादा कंट्रीब्यूशन 41% एग्रो केमिकल का होता है। उसके बाद फार्मा एपीआईज, ये दोनों इनका मेजर रेवेन्यू ड्राइवर है। और साथ साथ में जो Specialty प्रोडक्ट्स हैं, डाई, कंस्ट्रक्शन पेंट, ये सारे के सारे भी इनके प्रोड्यूस के, इंटरमीडिएट प्रोड्यूस के यूज किए जाते हैं। अब रिस्क की बात करें, यूएसएफडीए का रिस्क आपको पता ही है, जितने भी फार्मास्यूटिकल कंपनीज हैं अगर उनके प्रोडक्ट यूएस में जाते हैं तो यूएसएफडीए इंस्पेक्शन करती है। तो ये एक रिस्क है जो उन्होंने अपने रेड हेरिंग प्रोस्पेक्टस में भी लिखा हुआ है कि ये अगर ऑडिट होता है इस तरह से तो ये चैलेंजेस प्रोड्यूस कर सकते हैं and have an adverse effect business result in operation, financial condition and cash flow operation. दूसरा रिस्क की बात करें, ईएचएस, हमारा एनवायरमेंट एंड हेल्थ सेफ्टी जो है वो यहां पर अगर किसी वजह से नॉन कंप्लायंस होता है, हो सकता है इनकी फैसिलिटीज को कुछ टाइम के लिए बंद किया जाए जब तक ये उसके कंप्लायंस में ना जाए। तीसरा रिस्क इनके प्रोडक्ट का, कुछ प्रोडक्ट इनके जो सर्टेन रेवेन्यू से आते हैं वो है थेरेप्यूटिक एरियाज, और अगर इस प्रोडक्ट की डिमांड कम होती है या कोई नया डेवलपमेंट होता है तो ये प्रोडक्ट की प्रोडक्शन कम हो जाएगा, जिससे इनका रेवेन्यू भी रिस्क हो सकता है। अगर हम सीएजीआर की बात करें तो यहां पर 2020 से 2025 के लिए सीएजीआर इन्होंने 11% के आसपास बताई है, बट जो पहला फेज था 2015 से 2020 का, इसमें करीब करीब 27% का सीएजीआर है। तो ये सीएजीआर ग्रोथ रेट के रेफरेंस में काफी अच्छा है। आप एवरेज सीएजीआर अगर लेके चलें तो यहां पर 20% का सीएजीआर एक्सपेक्टेड ग्रोथ रेट है इस बिजनेस मॉडल में, जो कि एक बहुत फिनोमिनल रेवेन्यू जनरेट करता है। आज की तारीख में इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम करीब नब्बे रुपए का है जब हम ये रिकॉर्ड कर रहे हैं, और उम्मीद की जा रही है कि ये आगे जाएगा। आइए चलकर कंक्लूजन की बात करते हैं। तो देखिए तीन मेन फैक्टर हम कंक्लूजन करते हैं। पी फॉर प्रोडक्ट, जो इनके प्रोडक्ट हैं यूनिक प्रोडक्ट हैं, नीश प्रोडक्ट हैं, और साथ ही साथ में केमिकल इंडस्ट्री में एक एंट्री बैरियर है। कोई भी एकदम आकर नहीं प्रोडक्ट प्रोड्यूस कर सकता, क्योंकि रिसर्च एंड डेवलपमेंट में कम से कम तीन या चार साल लग जाते हैं प्रोडक्ट के लिए। ग्रोथ, इस सेक्टर की ग्रोथ बीस परसेंट सीएजीआर बताइए, तो बहुत अच्छा प्रोडक्ट रहेंगे आगे आने वाले समय में। मार्जिन्स, हायर मार्जिन काम करते हैं एपीआईज के रेफरेंस में। तो तीनों की तरह से अगर यहां पर सिंपल एक बात की जाए, प्रोडक्ट यूनिक है, ग्रोथ बढ़ेगी और मार्जिन बढ़ेंगे, तो तीनों से ये थम्स अप है हमारी तरफ से। अगर आप इसमें निवेश करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अगर आप इसमें तीन साल का व्यू रखते हैं तो हमारे हिसाब से इसका टारगेट आपको दो हज़ार के पार मिलना चाहिए। अगर आप हमारे साथ ट्रेडिंग करना चाहते हैं मिलकर तो हमें मेल ड्रॉप कर सकते हैं। चार वीडियो प्रस्तुत हैं आपके लिए। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।